दोस्तों, आज के वीडियो में ये कार स्टूडियो ठीक करना सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल डेड है, इसको मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा। तो इसको खोलेंगे और देखेंगे कि क्या इसमें दिक्कत है जिसके कारण ये डेड प्रॉब्लम है। तो इसको पहले चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए इसकी वायर जो निकली हुई है, ये दो वायर जो है वो स्पीकर की है, ये ज्वाइंट वाली। देखिए ये दोनों वायर इसकी स्पीकर की है। ये एक जो है वायर सिंगल वाली वो एंटीना की है, और ये दो वायर जो है रेड ब्लैक ये माइनस प्लस बैटरी की है। तो ये गाड़ी में लगाया जाता है, इसलिए इसमें ट्रांसफार्मर नहीं होता है, ये बैटरी पे चलता है। तो ये जो रेड ब्लैक वायर है इसको बैटरी पे लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास 12 वोल्ट की बैटरी है। तो पहले इसको चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये माइनस है और यहाँ पे ये प्लस है। अब यहाँ पे देखिए लाइट जल जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे कोई लाइट नहीं आ रही है। देखिए यहाँ पे कोई लाइट नहीं है। तो अब इसको खोल लेते हैं और देखते हैं इसमें दिक्कत क्या है। अब देखिए इसको मैंने खोल लिया है। अब यहाँ पे एक Capacitor है जो फटा हुआ दिख रहा है। तो ये Capacitor तो पहले दिख रहा है कि ये फटा हुआ है। अब इसको बोर्ड खोलते हैं, उसके बाद देखते हैं इसमें आगे क्या दिक्कत है। अब यहाँ पे देखिए बोर्ड भी मैंने खोल लिया। अब इसके पीछे तरफ देखेंगे, अब यहाँ पे कोई भी प्रिंट हमें जला हुआ नहीं दिख रहा है। तो अब इसमें चेक करना पड़ेगा कि इसमें आखिर क्या दिक्कत है। अब यहाँ पे देखिए ब्लैक और रेड से हम बैटरी की सप्लाई दे रहे हैं। तो ये ब्लैक और रेड वायर यहाँ पे जुड़ी हुई है, देखिए यहाँ पे जुड़ी हुई है ये। यहीं से अब एक ये पतली सी इधर प्रिंट तो आके यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। देखिए यहाँ पे प्रिंट ख़त्म हो रहा है और ये यहाँ पे एक वायर जुड़ रही है रेड वाली। तो ये रेड वाली वायर कहाँ जा रही है वो देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक रेड वायर जो है इधर, यानी कि ये ऑन ऑफ स्विच पे आ रहा है। यहाँ पे देखिए ये ऑन ऑफ स्विच पे दिया हुआ है, जो कि यहाँ से बैटरी की सप्लाई प्लस वाली ऐसे चली ऑन ऑफ स्विच से होके फिर ये ब्लैक वायर से इस बोर्ड में सप्लाई आ गई। ये ब्लैक वायर यहाँ पे जुड़ी है, तो यहाँ पे देख लेंगे, ये देखिए ये मोटा वाला डायोड जो लगा हुआ है, चौवन सौ आठ डायोड होता है ये। तो यहाँ से इस डायोड के थ्रू सप्लाई आगे बढ़ रही है बोर्ड में, और बोर्ड में यहाँ पे सप्लाई आ गई, जो कि अब ये बोर्ड में एंटर हो जाती है प्लस। तो ऐसे करके सप्लाई आ रही है, लेकिन इसकी सप्लाई बीच में ब्रेक कहीं पे ज़रूर है, जिसके कारण ये बिल्कुल डेड है। अब यहाँ पे देखिए ये Capacitor फटा हुआ है, तो हो सकता है ये Capacitor शॉर्ट हो गया हो, तो इसको हम कंटिन्यूटी रेंज में लगा के एक बार चेक कर लेंगे। देखिए ये Capacitor का ये, ये पॉइंट और ये पॉइंट दोनों लगा हुआ है। यहाँ पे देखिए ये, तो इसके प्लस यहाँ पे है, Capacitor का प्लस साइड इधर है और माइनस साइड यहाँ पे लगा हुआ है। ये ब्लैक वाले वायर जो है वो माइनस की है। तो ये दोनों पे हम चेक करेंगे, अगर Capacitor हो सकता है शॉर्ट हो तो ये दोनों पे बीप साउंड आ गया तो हम समझेंगे कि ये बोर्ड शॉर्ट है। तो देखिए मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में लगाया हुआ है। अब हम इसको चेक कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ठीक है। अब इसको हम चेक कर लेते हैं Capacitor वाले पॉइंट पे, ये प्लस है और ये माइनस है Capacitor का। तो देखिए बीप आ रही है, इसका मतलब ये बोर्ड शॉर्ट है। तो शॉर्ट होने का कारण यही Capacitor है जो कि फटा हुआ है। जहाँ तक हमें लग रहा है कि यही शॉर्ट हो सकता है। तो इसको पहले अब बाहर निकाल लेंगे, उसके बाद हम चेक करेंगे। तो देखिए इसको Capacitor को बाहर निकाल लेते हैं। अब देखिए ये Capacitor को मैं बाहर निकाल लिया। इस Capacitor का वैल्यू सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट में होना चाहिए, जो कि बाईस सौ यू एफ पच्चीस वोल्ट में लगा हुआ है, जिसके कारण ये Capacitor पे लोड पड़ा है और ये फट गया है। अब देखिए यहाँ पे फिर से चेक करेंगे, अब ये प्रिंट शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो अब फिर से एक बार कंटिन्यूटी रेंज में ही मल्टीमीटर को रखेंगे और इसको चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे कोई भी बीप की साउंड नहीं आ रही है, यानी कि अब ये सही हो गया। ये Capacitor ही शॉर्ट था। Capacitor को भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसके दोनों पॉइंट पे चेक कर लेंगे। देखिए ये Capacitor ही शॉर्ट है। तो ये Capacitor शॉर्ट होने के कारण इसमें लाइट नहीं आ रही थी। अब देखिए इसमें लाइट नहीं आ रही है, इसका कारण क्या है कि Capacitor शॉर्ट था तो इसका माइनस प्लस शॉर्ट हुआ है। शॉर्ट होने के कारण ये जो वायर है ये बिल्कुल पतली सी वायर है, देखिए तो ये वायर बिल्कुल जल चुकी है, आपको दिख रहा होगा। तो ये जलने के कारण ये सप्लाई रुक गई है। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये रेड वायर से सप्लाई यहाँ पे आई बैटरी से, और इस रेड वायर, पतली वाली रेड वायर से ये ऑन ऑफ स्विच पे आई। जब ऑन ऑफ स्विच ऑन करते हैं तो ये सप्लाई वहाँ से होके यहाँ पे आ रही है। तो ये दोनों वायर जली हुई है। तो अब क्या करेंगे कि इस वाली वायर को, जो सप्लाई वाली वायर है, जो ये बैटरी में बाहर निकली हुई है, देखिए ये वाली वायर, वो यहाँ पे जुड़ी हुई है। तो इस वायर को क्या करेंगे कि डायरेक्ट हम यहाँ डायोड पे ले आएंगे। देखिए यहाँ पे डायोड लगा हुआ है, इसके इस प्लस वाले पॉइंट पे डायरेक्ट हम कनेक्ट कर देते हैं। इससे होगा क्या कि हमारा ये ऑन ऑफ स्विच का कनेक्शन कट जाएगा और ये डायरेक्ट सप्लाई यहाँ पे दे देते हैं। अगर यहाँ से बोर्ड ऑन हो जाता है तो हम यहाँ पे Capacitor लगा देंगे और इस वायर को बदल देंगे यहाँ ऑन ऑफ स्विच से यहाँ तक। उसके बाद ये ऑन ऑफ स्विच भी काम करने लगेगा। तो अभी इस वायर को हम डायरेक्ट यहाँ डायोड पे कनेक्ट करते हैं, उसके बाद सप्लाई देते हैं। तो चलिए इस वायर को डायरेक्ट कनेक्ट कर लेते हैं डायोड पे। तो यहाँ से इसको डायरेक्ट यहाँ डायोड पे कनेक्ट कर लेंगे। देखिए हमने डायोड पे डायरेक्ट कनेक्ट कर लिया है। अब ये वायर की और ऑन ऑफ स्विच की कोई मतलब नहीं है, डायरेक्ट सप्लाई हमने बोर्ड में दे दिया। अब यहाँ पे लाइट आ जानी चाहिए। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे हम बैटरी की सप्लाई इसमें देते हैं। अब यहाँ पे बैटरी की सप्लाई मैंने इसमें दे दिया। अब देखिए इसमें लाइट आ चुकी है। तो यहाँ पे वही दिक्कत थी, देखिए ये Capacitor फटने के कारण ये शॉर्ट हो गया, जिसके कारण क्या हुआ कि ये सप्लाई शॉर्ट होने के कारण ये वायर जल गई और इसमें सप्लाई आना बंद हो गया, जिसके कारण इसमें लाइट नहीं आ रही थी। तो अब ये सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट का Capacitor इसमें लगा देंगे, ये बिल्कुल ओके हो जाएगा। उसके बाद इसको जैसे पेंच खोला था वैसे इसमें कस देंगे तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो यही आज का वीडियो था दोस्तों। अभी हमारे पास ये सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट का Capacitor नहीं है, जिसके कारण मैं इसमें नहीं डाल रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें जो फॉल्ट था जो आपके सामने दिखाया और बताया कैसे इसको ठीक करना है, तो ऐसे ही कोई भी फॉल्ट मेरे पास आता है तो मैं आप लोग के साथ ऐसे ही हर वीडियो में शेयर करता रहूँगा, ताकि आप लोग को भी आसान रहे कोई भी सेट बनाने में। तो वीडियो पसंद आया हो तो LIKE SHARE करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल घंटी को ज़रूर दबा लीजिएगा। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.